तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने ढेर सारी परतों वाली आलू की पेटिस बना के रेडी की है। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो फटाफट चलिए aloo patties की रेसिपी हम देख लेते हैं।
तो सबसे पहले एक बाउल ले लेते हैं और बाउल में एक कप मेज़रमेंट से हम मैदा ले लेंगे। आप चाहे तो यहाँ गेहूँ के आटे का यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। इसी के साथ में आप चाहे तो इसमें अजवाइन या फिर काले जीरे का यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने नहीं किया है। तो चलिए सबसे पहले इसे एक बार इस तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा ऑयल। तो कम से कम ये दो से तीन चम्मच ऑयल है, इसे डाल देंगे और एक बार अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे। तो चलिए अभी ऑयल को अच्छी तरह से आटे के साथ में मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो लगाएंगे, बट उसके पहले हम सूखी इंग्रेडिएंट्स को हाथ में इस तरह से लेके थोड़ा सा मुट्ठी बनाकर देखेंगे। अगर इसकी मुट्ठी बनती है तो ये परफेक्ट है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक का सेमी सॉफ्ट सा हम डो लगा लेंगे। डो को ना ज़्यादा टाइट लगाएंगे और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट लगाएंगे, तो मीडियम ही डो को लगाएंगे। तो चलिए अच्छी तरह से डो को रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी डो कितनी अच्छी तरह से लग गई है। तो चलिए इसे 10 मिनट के लिए हम रेस्ट पे रख देते हैं। तब तक हम आलू की स्टफिंग को रेडी कर लेते हैं। पैन में मैंने एक चम्मच ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें डालूंगी राई जीरा, साबुत धनिया और उसी के साथ में थोड़े से फेनल सीड्स यानी थोड़े से सौंफ। और इनको डालने के बाद में थोड़ा सा हम इनको चटका लेंगे और जैसे चटक जाती है इसमें हम थोड़े से ग्रेट किए हुए अदरक डाल देंगे और थोड़ा सा इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक बार एक चॉप किया हुआ प्याज डाल देंगे और उसी के साथ में हरी मिर्च भी डाल देंगे। तो हरी मिर्च मैंने दो से तीन ले लिया है, आप अपने अनुसार हरी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, हमें बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, जस्ट शैलो फ्राई करना है। तो ये देखिए हल्का सा शैलो फ्राई हो गया है। अब इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले। अब इसमें डालेंगे आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। अब डालेंगे आधा टेबलस्पून धनिया पाउडर, उसी के साथ में एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। तो लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसी के साथ में थोड़ा सा गरम मसाला, उसी के साथ में आधा टेबलस्पून चाट मसाला या फिर इसके जगह पे आप आमचूर पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इनको भी हल्के हाथों से हम मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमने बहुत ही कम ऑयल का यूज़ किया है क्योंकि इन मसालों में ज़्यादा ऑयल का यूज़ बिल्कुल नहीं किया जाता है, ये ऐसे ही बहुत अच्छे लगते हैं। तो चलिए इसे एक से दो मिनट इस तरह से हम लो टेम्परेचर पे अच्छी तरह से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम आलू को डाल देंगे। तो आप ग्रेट कर कर भी डाल सकते हैं या फिर मैश करके भी डाल सकते हैं। तो चलिए आलू को डाल देते हैं। तो मैंने ये दो मीडियम साइज़ के बॉइल्ड आलू ले ली है, तो इसे डाल दूँगी। इस तरह से मैश करके डाल दीजिए और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे।
तो चलिए आलू और मसाले को बहुत अच्छी तरह से हम मिक्स कर देते हैं। तो ये दो से तीन मिनट में बढ़िया तरीके से रेडी हो जाती है। ऊपर से थोड़े से बारीक चॉप किए हुए हरा धनिया डाल देते हैं। तो मैंने धनिया थोड़ी सी ज़्यादा डाली है, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए इसी तरह से दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे आलू का मसाला बनके पूरी तरह से रेडी हो गई है और देखिए कितनी बढ़िया भी लग रही है। तो चलिए अभी हम पेटिस बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए आटे को एक बार देख लेते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया तरीके से हमारे आटा जो है सेट हो गई है। तो एक बार हम हाथ से इस तरह से इसे मसल कर डो को रेडी करेंगे। अब इसकी लोइयाँ काट लेंगे, हमें जितनी लोइयाँ चाहिए हम काटेंगे। तो मीडियम साइज़ की लोइयाँ काटूँगी, तो मेरी लोइयाँ कम से कम चार या पाँच तो बनेंगे ही। तो चलिए एक एक करके लोइयाँ काट लेते हैं। अभी एक एक करके लोइयों को हाथ में लेके इस तरह से थोड़ा प्रेस कर करके हम इसे चिकना बना लेंगे और अच्छे से इसे बोर्ड पे रख के इसका एक बड़ी सी रोटी बेलेंगे। रोटी आप जितने साइज़ का चाहे उतने साइज़ का आप बेल सकते हैं, बट रोटी को बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है। तो ये देखिए हमारी ये रोटी बेल के रेडी हो गई है। तो चलिए इसी तरह से हम सभी रोटियों को बेल लेंगे। तो ये देखिए मैंने चार रोटियों को बेल लिया है पहले, तो इन्हें पहले अलग कर लेते हैं और एक एक करके रोटियों को नीचे बिछा देते हैं। तो देखिए एक रोटी की शीट को मैंने बिठा दिया है। तो ये देखिए मैंने ये साटा बना के रखा था, थोड़ा सा मैदा, थोड़ा सा ऑयल, थोड़ा सा पानी मिक्स करके। तो इसको अभी इसके ऊपर हम अच्छी तरह से लगा देंगे और ये जैसे ही पूरी तरह से लग जाती है तब इसके ऊपर हम थोड़े से सूखे मैदे को भी छिड़का देंगे। तो इस तरह से सूखे मैदे को भी इस पर छिड़का देंगे और इसके ऊपर अभी सेकंड शिफ्ट को हम मतलब सेकंड रोटी को इसके ऊपर रख देंगे। इसके ऊपर भी उसी तरह से साटा को लगाएंगे और फिर से हम मैदे को भी उसी तरह से छिड़काएंगे। अब देखिए एक के ऊपर एक मैंने चारों को अच्छी तरह से सेट कर दिया है। तो हम हल्के हाथों से अभी रोटी को बेल लेंगे, इसका साइज और थोड़ा सा हम अभी बड़ा कर लेंगे। तो चलिए अभी चाकू से हम क्या करेंगे, इस तरह से चौकोना कट लगा लेंगे, क्योंकि पेटिस को हमें चौकोना बनाना है तो इसके हिसाब से हमें इस तरह से कट करनी होगी। अभी हमने जो ये चौकोना काट के रखा है इसके हम चार टुकड़े करेंगे। ये इस तरह से चौकोना आकार में चार टुकड़े करेंगे।
तो एक टुकड़े को हम ले लेंगे और इस तरह से थोड़ा सा आलू के स्टफिंग को इस पर बिछा देंगे और साटा को हम चारों बाजू से फिर से इस तरह से लगा देंगे। तो चारों बाजू से देखिए साटा को लगा दिया हमने। तो चलिए अभी इसे पैक कर देती है इस तरह से। तो हल्के हाथों से प्रेस करके हम इसे पैक कर देंगे ये इस तरह से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी एक पेटिस बन के रेडी हो गई है। इसी तरह से सारे पेटिस को हम बना लेंगे। आलू की पेटिस रेडी हो गई है तो चलिए फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए कढ़ाई में मैंने पहले से ही ऑयल को थोड़ा सा गर्म करके रखा था, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया है, बस हल्का गुनगुना ऑयल में ही हमें इसे डालना है क्योंकि हमें इसको काफ़ी परतें लाना है और ऊपर से इसको क्रिस्पी और कुरकुरा भी बनाना है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो चलिए एक एक करके डाल देते हैं और इसे लो टेम्परेचर पे कम से कम सात से आठ मिनट के लिए होने देते हैं। तो एक साइड से देखिए ये थोड़ा सा हल्का ब्राउन हो गया है, तो साइड को इस तरह से हम चेंज कर देते हैं और चेंज कर कर के हम इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे और बट टेम्परेचर को हमें लो ही रखना है। तो अगर फ्रेंड घर पर अचानक से मेहमान आ जाते हैं और अगर आप कोई उन्हें नई रेसिपी बनाकर खिलाना चाहते हैं तो ये aloo patties की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, aloo patties कितनी अच्छी तरह से हमारी फ्राई हो गई है। तो चलिए इन्हें अब हम निकाल देते हैं और प्लेट में छोड़कर इसे ठंडा होने देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कितनी बढ़िया aloo patties बन के रेडी हो गई है। देखिए, और इनमें परतें भी देखिए कितनी बढ़िया आई हुई है, ये देखिए। तो चलिए एक तोड़कर भी दिखाती हूँ कि ये कितनी क्रिस्पी भी बनी है। तो देखिए ना फ्रेंड्स, हमारी aloo patties कितनी क्रिस्पी भी बनी है और कितनी खस्तेदार भी बनी है। तो फ्रेंड्स देखा ना आपने aloo patties कैसी बनी है। तो फ्रेंड्स अगर आप सभी को आज की हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और उसी के साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना मत भूलना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ में, एक नई वीडियोस के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।